हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका e Mentors के यूट्यूब चैनल में। आज हम डिस्कस करेंगे अपनी 7th video post in detail की, जिसमें हम assistant section officer in election commission of India को डिस्कस करेंगे। पूरी इन एंड आउट इन्फॉर्मेशन आपको बताई जाएगी, प्रोसेस क्या रहता है आपके पास, ट्रेनिंग क्या होती है, पोस्टिंग, वर्क प्रोफाइल, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, अब कुछ एक्सपीरियंस ने देखा होगा, यहाँ पे Assistant Section Officer देखा होगा Election Commission of India, but बोल रहे हैं कि ये तो होता ही नहीं कहीं आपके इनिशियल नोटिस जो आता है आपका एसएससी का। ठीक है, तो ये जो Election Commission of India आता है ये आपका अदर मिनिस्ट्रीज के अंदर आता है। ठीक है, तो इस अदर मिनिस्ट्री से रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स हैं, थोड़ा सा ब्रीफ अब थोड़ी देर के लिए आपको डाउट्स उनके क्लियर करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तब आप अपनी वीडियो स्टार्ट करेंगे, सिलेक्शन प्रोसेस सारा हमेशा की तरह जैसे हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करना चाहेंगे असिस्टेंट या ASO इन अदर मिनिस्ट्रीज जो आपके पास होती हैं। ठीक है, और 4600 ग्रेड पे होते हैं जो हमारे पास Election Commission of India का भी ग्रेड पे है। ठीक है, तो इसके अंदर होता है कि कुछ कंफ्यूजन होती है कैंडिडेट्स के अंदर, तो मैंने ये, ये टेबलर फॉर्म में कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। CGL 2016 से लेकर CGL 2019 तक क्या क्या सिनेरियो रहता है। ठीक है, तो पहला जो आपका स्टेज आती है जहाँ पे आपका ऑफिशियल नोटिस जो आपका एसएससी रिलीज करता है। ठीक है, वहाँ पर हुआ क्या था, देखिए CGL 2016 की अगर हम बात करेंगे तो इसमें आपके पास पोस्ट कोड दिया गया था एच, तो एच यहाँ पर कोड दिया था एक पोस्ट को जो था हमारे पास असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्री। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए असिस्टेंट के यहाँ पर आपके पास मेंशन किया गया था नोटिस में, और ये असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्रीज मतलब 3 मिनिस्ट्रीज इसमें थी आपके पास। ठीक है, और वो उसमें से एक थी आपके पास Election Commission of India. ठीक है, ECI। अब ये मिनिस्ट्रीज तीन मिनिस्ट्रीज थी, कौन कौन सी मिनिस्ट्री ये आपको पता लगता है आप जब वैकेंसी की पीडीएफ देखते हैं। ठीक है, तो वैकेंसी की पीडीएफ से आपसे क्लियर होता है कि आपकी कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज के अंदर है। ठीक है, तो ये पोस्ट कोड एच इन्होंने दिया था स्टार्टिंग में जब अपना ऑफिशियल नोटिस रिलीज किया था CGL 2016 का। ठीक है, अब CGL 2016 में जब इन्होंने नोटिस रिलीज किया, बट जब डीवी में जब गए, ठीक है, डीवी मतलब Document Verification, यहाँ पर क्या होता है आपके पास एक प्रेफरेंस का एक फॉर्म भरा जाता है कि आप कौन सी पोस्ट ऑप्ट करना चाहते हैं, चॉइस नंबर 1, चॉइस नंबर 2, ऐसे करके आप कोड भरते हैं उन पोस्ट के करस्पॉन्डिंग। ठीक है, तो वहां पर जो आपको कोड भरना था वो भरना था आपको पोस्ट कोड एच। ठीक है, आपने एच लिखा था, ऐसे आपके बॉक्स में आपके प्रेफरेंस फॉर्म दिखाऊंगा, उसमें आपको एच फिल करना पड़ता है, फिर कोई और कोड आता है उसको फिल करना पड़ता है, ऐसे 1 2 3 करके फिल करना होता है। ठीक है, तो उसमें उस टाइम पे क्या करा था, जो हमारा जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है 2016 का, जिसके बेस पे हमने इनपुट्स के बेस पे वीडियो बनाई है, उन्होंने क्या करा था डीवी टाइम पे उनके यहाँ पर असिस्टेंट अदर में आपने पोस्ट कोड एच भरा था। ठीक है, Election Commission of India का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी कि वो है कि नहीं है इसमें। ठीक है, क्योंकि वैकेंसी की जो पीडीएफ आती है वो जनरली उस टाइम पे जो आई थी तो वो लास्ट में आती है, तो स्टार्टिंग पे नहीं आती। ठीक है, तो डीवी के टाइम पे इनको ऑप्शन दिया जाता है सिर्फ आप कोड एच यहाँ पर फिल करेंगे, बताया नहीं था कौन सी मिनिस्ट्रीज इसमें है। ठीक है, और जो फाइनल रिजल्ट आया, फाइनल रिजल्ट आने के टाइम पे भी इनको पोस्ट कोड एच में ही, मतलब बताया नहीं कौन सी अदर मिनिस्ट्री है, बस पोस्ट कोड एच इनके जो मेरिट लिस्ट बनती है उसके करस्पॉन्डिंग आपका जो सिलेक्शन है उसमें पोस्ट कोड एच लिख दिया गया था। ठीक है, सिर्फ।
बाद में जब इनका जो नॉमिनेशन हुआ था, ठीक है, फाइनल रिजल्ट आने के बाद जब नॉमिनेशन हुआ था तब उस टाइम पे इनको पता चला था कि इनको Election Commission of India मिल चुका है, ठीक है। और जो यहाँ पे तीन जो मिनिस्ट्रीज थी वो थी आपका Election Commission of India, आपका कैट जो आपका ट्रिब्यूनल होता है आपके पास, ठीक है, और department of electronics and information technology. तो ये जो आपके सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, ठीक है, ये होता है आपका कैट, यहाँ पे आप एसएससी केसेस भी देखेंगे आपने लड़े जाते हैं, आप अपील सबमिट करते हैं। तो ये ये तीन मिनिस्ट्रीज थी। तो फाइनल रिजल्ट के बाद नॉमिनेशन में इनको ये Election Commission of India मिला था, ठीक है, जो सिलेक्टेड कैंडिडेट जिनसे हमने इनपुट्स लिए ये वीडियो बनाने के लिए। बात यह है कि आपको इस इस टाइम तक नॉमिनेशन से पहले तक आपको ये नहीं पता था कि आपको मिनिस्ट्रीज कौन सी मिलेंगी, ठीक है। आपको सिर्फ ये बताया गया था पोस्ट कोड एच में आपका सिलेक्शन हो चुका है और प्रेफरेंस में आपकी पोस्ट कोड एच से मांगी गई थी, यानी कि असिस्टेंट इन अदर, ठीक है। यहाँ देखते हैं सीजीएल 27 के सिनेरियो में क्या हुआ था। ऑफिशियल नोटिस जब रिलीज किया था तब यहाँ पर तीन कोड्स आए थे, ठीक है। ध्यान दीजिए फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो इसमें दो चीज़ होती हैं, या तो आप असिस्टेंट की निकलती हैं आपके पास या ASO की निकलती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो पोस्ट कोड जो था आपका एच और ये आपका ग्रेटर देन का जो साइन है, दो कोड्स निकले थे किस पोस्ट के लिए, यहाँ पर आपका असिस्टेंट पोस्ट के लिए, ठीक है। तो दो कोड यहाँ पे निकले थे और एक कोड जो निकला था आपका लेस देन का जो साइन है आपके पास, पोस्ट कोड लेस देन का साइन, ये निकला था ASO के लिए। तो दो पोस्ट के लिए यहाँ पर आया था, यहाँ पर सिर्फ असिस्टेंट के लिए था, ठीक है, सिक्सटीन में, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो ये पोस्ट कोड एच और ये ग्रेटर देन जो है ये एक्चुअली में होता है कि एच में जो होता है आपके पास कुछ 18 से 30 ईयर्स की लिमिट होती है और ये ये जो आपका ग्रेटर देन वाला है इसमें आपके पास ट्वेंटी से थर्टी की होती है, ठीक है। और ASO में नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स, ठीक है। ये आपके पास थोड़ा एज के बेसिस में थोड़ा हर मिनिस्ट्रीज का अलग अलग होता है, तो उस हिसाब से ये तीन कोड्स जनरेट किए थे। दो कोड आपके असिस्टेंट के लिए, ये H code, post code H और ग्रेटर देन का साइन और लेस देन का साइन आपका ASO के लिए, ठीक है। तो ये ASO और असिस्टेंट की कंफ्यूजन आशा करता हूँ यहाँ से दूर होनी स्टार्ट हो गई होगी। अब यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड एच जो है आपके पास, ठीक है, ये पोस्ट कोड एच है, इसके अंदर था आपका Election Commission of India, उसके उसको मिलाकर आपके पास सिक्स मिनिस्ट्रीज इस पोस्ट कोड एच के अंदर थी, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है जो पोस्ट कोड एच में जो आपका असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्रीज है या ग्रेटर देन जो साइन पोस्ट कोड है इसमें असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्रीज है, ये सारी अदर मिनिस्ट्रीज का ही डिस्कशन हो रहा है, ठीक है। तो एच में जो आपके पास जो सिक्स मिनिस्ट्रीज थी इंक्लूडिंग ECI, ये इसमें थी, ठीक है। तो अगर आपको ECI भरना है तो मैं ECI के रेफरेंस में ही आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो डीवी के टाइम पे क्या था, ये जो बी जीरो सेवन है, ठीक है, ये बी जीरो सेवन आपको एक कोड दिया गया था जब आप Document Verification में ऐसे ही सिमिलरली जब आप वन टू थ्री अपनी प्रायोरिटी फिल कर रहे थे तो बॉक्सेस में आपको भरना, तो बी जीरो सेवन वहाँ पर आपको बताया गया था कि ये किसका फॉर्म है, आपका Election Commission of India का है, ठीक है। वहाँ पर स्पेसिफिकली बता दिया गया था, जबकि 2016 के डीवी में ऐसा नहीं बताया गया था, वहाँ पर सिर्फ आपको एच बताया गया था और अदर मिनिस्ट्री के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं थी। यहाँ पर आपको ये जो सिक्स मिनिस्ट्रीज है ना, इनके अपनी कोर्स दे दिए गए थे, Document Verification के टाइम पे कि आप ऐसे ऐसे कोड हैं इनके, इनको फिल कीजिए, ठीक है। मैं आपको, आपको preference फॉर्म भी बताऊंगा जो होगा, दोनों का दिखाऊंगा, CGL 2016 का और 17 का, इस टेबल को एक्सप्लेन करने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने क्या करा, बी जीरो सेवन जो 2017 के कैंडिडेट्स उन्होंने डीवी में अपने बी जीरो सेवन फिल किया अगर उनको Election Commission of India चाहिए थी, ठीक है, या कोई और 6 मिनिस्ट्रीज चाहिए थी इसके अंदर तो उन्होंने उसके हिसाब से कोड फिल किया था, यानी कि इससे पहले वाली जो मिनिस्ट्री थी वो बी जीरो सिक्स का कोड था तो उन्होंने वो फिल किया। तो वहाँ पर पूरा मेंशन था कि बी जीरो सिक्स किसका है, बी जीरो सेवन किसका है, वहाँ पर ऐसी कोई एम्बिग्यूटी नहीं थी कि कौन सी मिनिस्ट्री इसके अंदर है, ठीक है, क्लियरली यहाँ पे स्पेसिफाई किया गया। उसके बाद B zero seven, B zero seven में अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप फाइनल रिजल्ट में गए तब भी आपका एलोकेशन बी जीरो सेवन में ही होगा, यानी कि असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्रीज, ठीक है, 4600 ही ग्रेड पे है, ठीक है, उसी का ही डिस्कशन हो रहा है अदर मिनिस्ट्रीज का। और यहाँ पे देखिए नॉमिनेशन के टाइम पे भी इनको यहाँ पर क्लियर था कि ECI बी जीरो सेवन में मेरे को मिल जाएगा। तो जो भी 2017 के कैंडिडेट्स हैं उनको डीवी के टाइम से ही क्लियर था कि Election Commission of India का क्या पोस्ट कोड है, जबकि 2016 के जो हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट जिनका हमने इनपुट्स दिए उनको ये चीज़ क्लियर नहीं थी, उनको नॉमिनेशन में जाके पता लगा था कि मेरे को Election Commission of India मिल गई है, ठीक है। बाकी यहाँ पर आपको पहले से इसका कोड पता था और आपको पता लग गया था कि नॉमिनेशन के टाइम पे भी ये मेरे को ECI इसके करस्पॉन्डिंग मिली है, ठीक है। 2018 की बात करते हैं, यहाँ पर 2018 और 2019 का सिनेरियो लगभग सेम ही है क्योंकि अभी तक यहाँ पर डीवी स्टेज नहीं पहुंची दोनों की। पोस्ट कोड की अगर हम बात करेंगे 8 और 9 यहाँ पर दिया गया था किसका, असिस्टेंट का, ठीक है। जैसे यहाँ पे एच और ग्रेटर देन दिया था असिस्टेंट का, यहाँ पर 8 और 9 अब हो गया पोस्ट कोड 8 और 9 for assistant in other ministries, ठीक है, उसी का ही डिस्कशन हो रहा है। और पोस्ट कोड 10 दिया था यहाँ पर ASO यानी कि Assistant Section Officer, ठीक है। ये होते दोनों एक ही हैं बट ये थोड़ा अब नाम उनको अलग दे दिया गया तो हम उस पोस्ट कोड के हिसाब से करेंगे, जो टेक्निकलिटीज है वो बतानी पड़ेंगी आपको। तो ये बात यह है कि ASO में बस ये होता है कि आपको एक्सीडिंग 30 ईयर्स का कंसेप्ट होता है और असिस्टेंट में जैसे 8 है तो इसमें आपका 18 से 30 ईयर्स का होगा आपके पास एज लिमिट, यहाँ पे 20 से 30 ईयर्स का, तो इसलिए थोड़ा डिफरेंट कोड्स यहाँ पे दिए गए एज की वजह से, ठीक है। पोस्ट कोड 8 जो है आपके पास इसके अंदर, ठीक है, इसमें अगर आप देखेंगे 2018 में CGL में पोस्ट कोड 8 जिसके अंदर ECI के साथ साथ ECI को मिलाकर 3 मिनिस्ट्रीज और भी हैं, तो वो पोस्ट कोड 8 के अंदर यहाँ पर आया था, ठीक है। तो यहाँ पे वेरिएशन देखें आप, पहले पोस्ट कोड एच था, फिर एच में उसमें बताया भी नहीं था मिनिस्ट्रीज है कि नहीं है, फिर 17 में आपके पास एच था, उसके अंदर 6 मिनिस्ट्रीज थी उसके साथ, ठीक है, और 8 में आपको 8 पोस्ट कोड 8 था, उसके अंदर 3 मिनिस्ट्रीज थी, ठीक है। अभी इसका डीवी स्टेज और फाइनल स्टेज ये सारे स्टेज अभी इसके अवेटेड हैं। सिमिलरली यहाँ पर देखेंगे CGL 2019 के भी अवेटेड है, तो अभी ऐसा क्लियर नहीं है कि अब यहाँ पर ये कौन सा पोस्ट कोड देंगे, ठीक है। जब डीवी होगा 2018 का तभी ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो पाएगी, ठीक है। 2019 में देखेंगे तो सिमिलरली वही रहा, 8 और 9 कोड दिया और 10 दिया, ठीक है, और ASO आपका 10 के करस्पॉन्डिंग था। बट यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि CGL 2019 से, ठीक है, CGL 2019 से आपका जो Election Commission of India है वो अब ASO होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड 10 दिया है, जहाँ पे तीन मिनिस्ट्रीज ECI को इंक्लूड करके हैं, ठीक है। तो पोस्ट कोड 10 के अंदर आपका अब ESI में अगर आप जाएंगे तो ASO जाएंगे, जबकि इससे पहले यानी कि 2018, 2017 और 2016 में आप एज अ असिस्टेंट जाते थे, ठीक है। तो यहाँ पे आप अब आप ASO जाएंगे, क्योंकि ये पोस्ट कोड 10 है, इसकी वैकेंसी अगर पीडीएफ देखेंगे आप तो उसमें आपको मिल जाएगा कि आपको Election Commission of India यहाँ पर मेंशन है पोस्ट कोड 10, जो मेरे पास ASO को यहाँ पर सिग्निफाई करता है, ठीक है। तो ये मेन बात है कि आपके पास ASO में आप जाएंगे। अब आप 2019 के अगर आप कैंडिडेट हैं, उससे पहले क्या था आप एज अ असिस्टेंट जाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा नाम का थोड़ा डिफरेंस है, और डिफरेंस मैंने वैसे ही बता दिया आपको क्या एज में क्या क्या डिफरेंस होता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ मेरे को आपको बतानी थी। अब यहाँ पर डिस्कस थोड़ा सा आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि आपको 2016 में प्रेफरेंस फॉर्म कैसा आया था। देखिए ये आपका 2016 का CGL का प्रेफरेंस फॉर्म है, ठीक है। अभी प्रेफरेंस फॉर्म में देखिए यहाँ पे कोड लिखे हैं आपके इसके करस्पॉन्डिंग, और यहाँ पे आपके पास पोस्ट बताई गई है, और यहाँ पे मिनिस्ट्रीज और कैडर बताई गए हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, मैंने आपको कौन सा बताया था, असिस्टेंट इन अदर मिनिस्ट्रीज यहाँ पे आपको भरने को दिया गया, तो आपको बताया नहीं गया यहाँ पे कौन सी मिनिस्ट्री है, बस आपको एच आपको यहाँ पर फिल करना था। कहाँ पर, जैसे आपका प्रायोरिटी 1 पे है तो यहाँ पे एच ऐसे फिल करते हैं, ऐसे आपको कोड भरने होते हैं ऐसे, ठीक है। तो ये पूरा आपके पास पूरा फॉर्म है जो आपको फिल करना पड़ता है जब डीवी के टाइम पे अपनी प्रेफरेंस फर्स्ट 1 2 3 ऐसे प्रायोरिटी आपको देनी पड़ती है। कहने का मतलब यही, जो कैंडिडेट थे 2016 के और हमारे सेलेक्टेड कैंडिडेट, उन्होंने यहाँ पर एच ही फिल किया था, उनको ये नहीं पता था कि अदर मिनिस्ट्रीज में कौन सी मिनिस्ट्रीज उनको मिलने वाली है अनटिल उनको नॉमिनेशन नहीं हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे एच था, यहाँ पे उन्होंने एच ही फिल किया था, ठीक है। यहाँ पे आप सिग्नेचर करते हैं, नेम और डेट डालते हैं, तो ये सब आपको देखने को मिलेगा जब आप डीवी की स्टेज में पहुंचेंगे, ठीक है। अब देखते हैं 2017 में अलग क्या था। 2017 में अलग ये बात थी, अगर आप ध्यान देंगे यहाँ पे B07 specifically mention किया हो गया है assistant in Election Commission of India, ठीक है। तो ये आपको स्पेसिफिकली बता दिया गया था डीवी में 2017 में CGL कि आपको B07 यहाँ पर आपको फिल करना था। अगर आपको फर्स्ट पे प्रायोरिटी रखनी है तो आपको इस बॉक्स के अंदर B07 आपको फिल करना पड़ेगा। तो ऐसी और कोड्स अगर आप पोस्ट में चाहते हैं वो भरने पड़ेंगे, ठीक है। डिफरेंस यही था CGL 16 और 2017 में। और एक डिफरेंस मैंने आपको बता दिया कि ASO जो है आपका वो CGL की, ठीक है, CGL 19 से अब आप ASO in Election Commission of India join करेंगे, इसीलिए हमने वीडियो में भी अपना ASO ही लिखा हुआ है, ठीक है। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो उससे पहले जो था वो असिस्टेंट ही होता था आपके पास, और 4600 तो ग्रेड पे है ही, ठीक है, अभी भी है, पहले भी था, और अदर मिनिस्ट्रीज के अंदर अभी भी है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी, पूरी कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए आपके दिमाग में कि क्या है, सारी कंफ्यूजन मैंने दूर करने की कोशिश करी है। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं टॉपिक्स हम कौन कौन से यहाँ पे कवर करने वाले हैं। टॉपिक्स जो हमारी जो पॉइंट में जो रहेंगे वो हमारे पास जनरल इन्फॉर्मेशन जो आपको सिलेक्शन यहाँ पे दिलवा सकती है। प्रोसेस का यहाँ पे डिस्कशन किया जाएगा, प्रोसेस के डिस्कशन से होते हैं हम कहाँ कहाँ जाएंगे, ट्रेनिंग फेज, पोस्टिंग, ऐसे होते हैं हम नीचे तक जाएंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके आसपास रहेगा पर्सनल एक्सपीरियंस जो CGL 2016 selected candidate है उसका, ठीक है। तो ध्यान से इस वीडियो को जरूर देखिए।
आगे बढ़ते हैं, इसमें जनरल इन्फॉर्मेशन जो आपको सिलेक्शन दी जा सकती है वो है आपके पास सीजीएल का आपको यहाँ पे एग्जाम आपको क्वालिफाई करना होगा। 4 टीयर्स होंगे, नॉर्मलाइज स्कोर होगा टीयर 3 तक, फॉर्म ऑनलाइन फिल करना पड़ेगा और फीस आपको 100 देनी पड़ेगी अगर आप यू आर और ओ बी सी से हैं, और अदर्स के लिए आपके पास नील रहेगा, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपल सी bachelor degree but recognise university होनी चाहिए और आपके पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन प्रिस्क्राइब डेट जो आपकी नोटिफिकेशन में है उससे पहले अचीव हो जानी चाहिए। और उम्र जो है आपकी, एज जो है आपके पास 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए प्रिस्क्राइब डेट से जो आपके पास नोटिस में लिखी गई है। नेचर ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटीज़, ठीक है, या जो आप डिफरेंटली एबल हैं, जो परमिशेबल है, उसमें आपके पास O A one lakh, B, B L, O L, ये सब आपके जो कोड्स हैं डिसेबिलिटीज़ के, ये इसमें परमिसेबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए, ठीक है, अगर आप इस पोस्ट के लिए एम कर रहे हैं। एज लिमिट का थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं। 30 ईयर्स के आपके पास प्रिस्क्राइब डेट से होनी चाहिए। रिलैक्सेशन आपके पास ओबीसी है तो 3 साल का, एस सी एस टी 5 साल का, पीडब्ल्यूडी अगर 10 ईयर्स, अगर आप यूआर से तो ऐसी 13 और 15 का ओबीसी एस सी एस टी का, एक्स सर्विसमैन का 3 ईयर्स का आपके पास है आपके पास, ठीक है। तो ये सब एज रिलैक्सेशन जो आपको मिल सकते हैं। आगे डिस्कस करते हैं पैटर्न क्या है सीजीएल का। वही Tier-1 होगा आपके पास और जनरल रीजनिंग का आपका general intelligence reasoning, general awareness, quant और इंग्लिश के ये आपके पास 4 सेक्शंस होंगे, इसमें 25 क्वेश्चंस ईच आपके पास रहेंगे। तो टोटल 100 क्वेश्चंस होते हैं आपके पास, 50 मार्क्स हो जाएंगे आपके पास इस सेक्शन के, तो 200 आपके पास यहाँ पर मार्क्स हो जाएंगे। अटेम्प्ट करना होगा अगर आप नॉर्मल कैंडिडेट है 60 मिनट्स में, अगर आपके पास कोई डिफॉर्मिटी है या विजुअली हैंडीकैप ऐसे कुछ है तो आपको 80 मिनट्स आपको एलोकेट किए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर Tier-2 के बारे में थोड़ा हम डिस्कशन करते हैं। Tier-2 में आपके पास क्या आएगा, पेपर 1 में आपके पास क्वांट आएगा, पेपर 2 में आपके पास इंग्लिश आएगी। 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स, 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स, दोनों को ही ईच को आपको 2 आवर्स में अटेम्प्ट करना है। 2 आवर्स क्वांट, 2 our आपके पास इंग्लिश अटेम्प्ट करनी पड़ेगी, और नहीं तो आपके पास कोई डिसेबिलिटी है तो 160 मिनट्स आपको दिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए पेपर 3 और पेपर 4 भी होते हैं, बट इस पोस्ट के लिए, ठीक है, आपके पास अगर आप ASO ESI के लिए कर रहे हैं तो आपको इस पोस्ट के लिए आपके पास इन पेपर्स को अटेम्प्ट करना जरूरी नहीं है, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन थी। थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं Tier-3 के बारे में। पेन एंड पेपर में होगा आपके पास, पेपर में लिखना होगा, डिस्क्रिप्टिव अपने हाथ से हैंड राइटिंग में लिखना पड़ेगा, हिंदी में लिखिए, इंग्लिश में लिखिए। आपके पास 100 मार्क्स होंगे, 50 एस से 50 लेटर के, और कंप्लीट करना होगा आपको 60 मिनट्स के अंदर, और अगर आपके पास डिसेबिलिटी तो 160 मिनट्स आप कह सकते हैं, ठीक है। Marks normalise up to tier 3, ये ध्यान रखिए, needed to qualify each tier, ठीक है, एक लेवल को क्वालिफाई करने के लिए करना पड़ेगा अगले लेवल में जाने के लिए। टोटल मार्क्स जो आपको सिलेक्शन दिलवाएंगे उस 700 में से आपका सिलेक्शन सुनिश्चित किया जाएगा। नेक्स्ट राउंड जो होगा टीयर 4 होगा, यानी कि डीवी Document Verification का, ठीक है। डिस्कस करते हैं यहाँ पर फाइनल सिलेक्शन, ठीक है। अब फाइनल सिलेक्शन आपको मिल गया, सारे टीयर्स आपने क्वालिफाई कर लिया, आपके कट ऑफ से ऊपर है और आपने प्रेफरेंस Document Verification के टाइम पे election commission of India choose करी, तो आपको मुबारक हो, आप बन चुके हैं क्या, ASO in Election Commission of India. ठीक है, खुश हो गए? खुश मत होइए, कुछ क्वेरीज हैं जो हमने कोशिश करी है जो कैंडिडेट से पूछने के लिए, उन क्वेरीज को थोड़ा आप ध्यान से देखिए। ठीक है, क्वेरीज को जानना, आप, आपके मन में जो भी शंका है उनको दूर करना हमारा फर्ज है। तो आप देखिए कुछ क्वेरीज कंपाइल करिए, सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में हम डिस्कस करते हैं पॉइंट वाइज। ठीक है, सेलेक्टेड कैंडिडेट से पूछी गई है। पहली क्वेरी, आप इसी की तरह बिल्कुल परेशान हैं? नहीं, अब नहीं होंगे। आगे देखिए पॉइंट वाइज सारी क्वेरीज आपके पास कंपाइल करी गई है। पहला जो प्रोसेस है आपके पास फाइनल रिजल्ट, रैंक आ गई, एलोकेट हो गया, फाइनल रिजल्ट होगा आपके पास, कम्युनिकेशन करेगा आपके पास डिपार्टमेंट जो आपको एलोकेट हुआ है, कैसे पोस्ट से आपके पास कम्युनिकेशन होगा, दो तीन महीने के अंदर होगा आपके पास। स्टेप्स जो फॉलो करेगा डीओपीटी आपके पास होता है। ठीक है, डीओपीटी आपके पास सेंड करेगा आपके पास अटेस्टेशन फॉर्म और मेडिकल फॉर्म सेंड करेगा आपके पास। फॉर्म जो आपको सेंड करने हैं, ठीक है, वो है आपके पास अटेस्टेशन फॉर्म, मेडिकल रिपोर्ट, वो भी तब जब अगर आप दिल्ली के बाहर आपके पास रेजिडेंस है। ठीक है, दिल्ली में है तो मेडिकल रिपोर्ट की जरूरत नहीं है। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट गेस्टेड ऑफिसर्स द्वारा साइन किया हुआ और कैरेक्टर सर्टिफिकेट गेस्टेड ऑफिसर द्वारा साइन किया हुआ और अटेस्ट किया हुआ किसके द्वारा, एसडीएम डीएम या उससे ऊपर की कोई ऑफिसर्स का। ठीक है, अगर आप दिल्ली में ही दिल्ली में ही जॉब है तो आपके पास क्या है, there is no need for zone preference. ठीक है, जैसे हम देखा था आईटीआई में या आपके पास आपके इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट में आपके पास, ठीक है, उसमें आपके पास जोन प्रेफरेंस देनी पड़ती है, बट ये तो दिल्ली में ही पोस्टिंग है, दिल्ली में ही पोस्टिंग है तो आपके पास इसमें कोई ऐसे प्रेफरेंस की जरूरत नहीं है। दिल्ली में नहीं है आपको। ज्वाइनिंग प्रोसेस जो होता है वो कंपेरेटिवली थोड़ा फास्ट होता है कंपेरिजन टू अदर पोस्ट, क्योंकि उनमें कुछ प्रेफरेंस होते हैं, आपको कहाँ भेजना है वो प्रेफरेंस आपसे मांगी जाती है। यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, दिल्ली में ही रहना है आपको, है ना। अदर प्रोसेस जो आपके पास मेडिकल प्रोसेस सबसे मेन आपके पास डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में होता है और कैंडिडेट को खुद ही करवाना होता है, अप्रूव करवाना पड़ता है सीएमओ या उसी की सिमिलर रैंक के कोई ऑफिसर, सीएमओ मानी chief medical officer. Police verification process, ये पुलिस वेरिफिकेशन प्रोसेस जो होता है आपके पास पहला हो जाता है आपके पास अपॉइंटमेंट लेटर मिलने से पहले। ठीक है, ये ध्यान देना है। और लेटर जो है आपके पास वो डिपार्टमेंट भेज देगा कंसर्न पुलिस ऑफिसर्स को, ताकि वो आपको पुलिस वेरिफिकेशन प्रोसेस आपका कंडक्ट कर सके। ठीक है, तो इसमें ऐसे कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। दूसरी चीज़ जो आती है वो ट्रेनिंग फेज कैसे होगी, आप तो सोचते होंगे इसकी ट्रेनिंग फेज कैसे कुछ अलग होती होगी सी से, तो देखते हैं यहाँ पर ट्रेनिंग फेज जो आपके पास होता है किसी भी टाइम पे भी हो सकता है as per the requirement of the office. ठीक है, ट्रेनिंग की लोकेशन जो है आपके पास I S T M और triple I D E M Delhi में ही होंगे आपके पास, दोनों आपके पास लोकेशन। ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात है। ट्रेनिंग फैसिलिटीज अच्छी हैं, वेरी गुड है, और आपके पास training is required for future promotion. ठीक है, ट्रेनिंग करना जरूरी है अगर आपको आगे बढ़ना है। ठीक है, फूड जो आपके पास डिपार्टमेंट देगा आपके पास ट्रेनिंग के टाइम पे, और you will get full salary. ठीक है, ऐसा कुछ नहीं आपको कुछ कट जाएगी क्या हुआ, फुल सैलरी आपको मिलेगी। तो ये मेन पॉइंट होता है जो भी कैंडिडेट्स हैं वो जॉब ही इसलिए करते हैं ना भैया सैलरी मिले तो सैलरी पूरी मिलेगी, कोई इसमें चिंता वाली बात नहीं है। ठीक है, निश्चिंत होकर ट्रेनिंग कीजिए आराम से बिल्कुल। यहाँ पे देखिए पोस्टिंग ट्रांसफर डेपुटेशन के बारे में आपकी जो क्वेरीज हैं उनको थोड़ा डिस्कस करेंगे।
इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करके। परमानेंट पोस्टिंग होगी दिल्ली में, पहले ही बता दिया था मैंने। One may go to any state on deputation, अगर बाहर जाना चाहते हैं दिल्ली तो आप डेपुटेशन बेसिस पे जा सकते हैं, ठीक है। और डेपुटेशन बेसिस का होता क्या है, जैसे किसी मिनिस्ट्री को कोई रिक्वायरमेंट जनरेट हुई तो उन्होंने कुछ आपके वेबसाइट है, अपनी वेबसाइट है पोर्टल में डाला और डेपुटेशन बेसिस पे वो है, ठीक है, और आपके लिए वो फायदेमंद है और आप उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो उन्होंने लेट डाउन किए हैं उस, उस डेपुटेशन के लिए आप मीट करते हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं डेपुटेशन के लिए और आप जा भी सकते हैं, ठीक है, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। One retains his seniority in parent cadre, कहने का मतलब ये देखिए आप जब डेपुटेशन पे जाते हैं तो होता क्या है, कुछ जगह जैसे आप I T I में देखा था, आप जोन को आप वो करते हैं, चेंज करते हैं, आपकी सीनियरिटी लॉस्ट होती है, तो ऐसे इसमें ऐसे कुछ नहीं है, तो इसमें आप रिटेन करते हैं अपनी क्या सीनियरिटी, ये मेन पॉइंट है आपके पास, ठीक है। और सैलरी आपकी न्यू पोस्ट के अकॉर्डिंग ही होगी, ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात है। चौथी चीज हम देखते हैं वर्क कल्चर, माहौल कैसा है काम करने का, वर्क प्रोफाइल क्या है, डेस्कटॉप फील्ड जॉब, ठीक है। पाँच वर्किंग डेज सभी की तरह सरकारी में जैसा होता है। ऑफिस टाइमिंग साढ़े आठ घंटे के हैं आपके, एट यानी कि eight thirty, eight point five hours, nine to five thirty या साढ़े नौ से छः, यानी कि साढ़े आठ आपको पूरा ही करना है यहाँ पर, ठीक है। ओवर टाइम अगर आपका होगा तो वो डिपेंड करेगा सेक्शन में, जहाँ काम ज़्यादा होगा तो वहाँ ओवर टाइम करना पड़ेगा ना, काम प्रायोरिटी ना, ये ना कि ऑफिस से एग्जिट और एंट्री करना प्रायोरिटी, ऐसा तो नहीं है। जनरली वर्क जो होता है वो वैसे कंप्लीट हो जाता है ऑफिस आवर्स में, ठीक है। नो बायोमेट्रिक, कोई भी आपके पास ऐसा थंब सिस्टम ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। Office infrastructure is mostly average, ठीक है, यहाँ पे वेरी गुड नहीं बोला गया, एवरेज है, ठीक है। नो ड्रेस, ठीक है, आपके पास कोई ड्रेस नहीं है इसमें, जैसे आपके पास इनकम टैक्स इंस्पेक्टर में थी आपके पास, ठीक है, कोई ड्रेस नहीं है इसमें, बट बी प्रेजेंटेबल। अब ऐसा नहीं है आपके लोअर पहन के पहुंच गए या आप कोई भी ऐसे पजामा पहन, ऐसे नहीं है, बट प्रेजेंटेबल मतलब ठीक है, ठीक ठाक लगना चाहिए, बट ऐसे कोई ड्रेस का कोई ऐसा कोई फॉर्मल ड्रेस ऐसे कुछ नहीं है, ठीक है। No public dealing, public dealing कुछ भी नहीं है। और डेस्क जॉब है, मेन बात है आपके पास फाइल रिलेटेड वर्क करना पड़ेगा, नोटिंग एंड ड्राफ्टिंग, जैसे आपको सीएसएस की वीडियो में हमने बताया था। आगे चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ पर आप सैलरी और अलाउंसेस, जिसके लिए जॉब सभी लोग करते हैं, सैलरी चाहिए, सैलरी चाहिए, पर अलाउंसेस भी मेन होते हैं, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा क्यों मेन होते हैं। देखिए सैलरी जो होता है आपके पास नॉर्मली फोर्टी सिक्स हंड्रेड है, तो सबकी कितनी आएगी, आप किसी पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग आप बेसिक से मल्टीप्लाई कीजिए, मल्टीप्लाइंग फैक्टर लगाइए डीएफ का, परसेंटेज का, आपके पास कितना डी है ट्वेंटी फोर परसेंट आपके पास, और seventeen percent, sorry seventeen percent D है, और आपके पास ये आपका आ गया twenty four percent H R X C T का, तो उसके हिसाब से आपकी ग्रॉस सैलरी आ गई sixty seven thousand five hundred and twenty one, ठीक है। ये वन पॉइंट फोर वन क्या है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर, तो sixty seven thousand five hundred twenty one आपके पास रुपीज़ हो गए आपके पास ग्रॉस सैलरी, नेट सैलरी है, यहाँ पे भी टैक्स नहीं कटा है, ठीक है, तो ग्रॉस सैलरी आपके पास ये रहेगी। यहाँ पे देखिए अलाउंसेस, सबसे मेन बात जो आपके पास रहेगी वो होगी आपके पास अलाउंसेस, इसमें क्या क्या मिलते हैं आपको, अलाउंसेस पे यहाँ पर फोकस करने की कोशिश करते हैं। अलाउंसेस देखेंगे तो बिल, ठीक है, बिल पे सबसे पहले फोकस करेंगे न्यूज़पेपर में, न्यूज़पेपर आपको मिलता है, ठीक है। न्यूज़पेपर ध्यान दीजिए यहाँ पर आपको किसको मिल रहा है, ASO in election commission of India, जबकि अगर आप सीएसएस से कंपेयर करेंगे वहां पर किसको मिलता है, ये एसओ को मिलता है, ठीक है। तो न्यूज़पेपर का अलाउंस सिर्फ सीएसएस में एसओ को मिलता है, but election commission of India में न्यूज़पेपर का अलाउंस ASO को भी मिलता है, ठीक है। एक कंपैरिजन सीएसएस से, ठीक है, फायदेमंद हुआ। मोबाइल, मोबाइल का रिचार्ज आप कुछ भी कर लिए इसको आप रिम्बर्स कर सकते हैं, तो ये आपके पास फैसिलिटी कहाँ पर नहीं थी, किसमें, ASO CSS को नहीं ये फैसिलिटी, ये फैसिलिटी यहाँ पर है, एक ये एडवांटेज हो गया आपके पास, ठीक है, ठीक है, ये एडवांटेज भी है। बोनस, बोनस जो आपके पास दीपावली ये दोनों में सेम रहता है कि बोनस में आपके पास सेवन थाउजेंड आपके पास सी एस एस वाले ASO को भी मिलता है और यहाँ पे भी इलेक्शन कमीशन वाले को भी सेवन थाउजेंड के आसपास बोनस मिलेगा। तो इसमें कोई ऐसा कोई एडवांटेज नहीं मिल रहा है। ऑनरेरियम ये सबसे बड़ा एडवांटेज है। देखिए कैसे ऑनरेरियम अगर आपने देखी होगी सी एस एस की वीडियो तो उसमें आपको बताया था कितना ऑनरेरियम मिलता है, फाइव थाउजेंड मिलता है, फाइव के फाइव थाउजेंड ही मिलता है केवल, किसको, ASO इन सी एस एस को। बट अगर आप देखेंगे यहाँ पर हर साल यहाँ पर मिल रहा है ऑनरेरियम आपको हर साल मिलता है, हर महीने नहीं मिलता, हर साल मिलता है। तो every year ASO in C S S को आपको मिलता था फाइव थाउजेंड और यहाँ पर आपको मिल रहा है हर साल कितना, पंद्रह से बीस हज़ार। देखिए कितना आपके पास बेनिफिट मिल रहा है मॉनिटरी, है ना। तो अलाउंसेस है ना, अलाउंसेस पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक आपको ऑनरेरियम मिलता है किसमें, ASO इन ECI में, ठीक है, Election Commission of India में। लोकसभा इलेक्शन के टाइम पे तो आपको एक महीने की सैलरी भी एक्स्ट्रा मिलती है, तो ये तो और भी बिल्कुल डबल बोनांजा हो गया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये ASO C S S comparison में ऑनरेरियम बहुत ज़्यादा है इसमें, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आइए आप मोबाइल अलाउंसेस के बारे में हम डिस्कस करते हैं थोड़ा। और अगर आप रेलवेज की बात करें तो रेलवेज में कितना होता है, उसमें भी आपका एटीन थाउजेंड होता है, एटीन के, ठीक है। तो उसके कंपेरिजन में भी ये ज़्यादा है, पंद्रह से बीस हज़ार तक का मिल रहा है ना आपका, मिनिमम पंद्रह हज़ार और मैक्सिमम बीस हज़ार तक का मिल रहा है हर साल। अब देखिए मोबाइल अलाउंस, मोबाइल अलाउंस भी यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा है। मोबाइल अलाउंस अगर आप देखिए यहाँ पे आपके पास लिमिट जो होती है इलेक्शन कमीशन में वो टेन थाउजेंड तक की होती है, ठीक है। तीन साल में हर, हर तीन साल में आपको मोबाइल अलाउंस मिलता है, तो हर तीन साल में मोबाइल खरीदिए उसका बिल रिम्बर्स करा लीजिए, ठीक है। और ऐसी फैसिलिटी आपको सी एस एस में नहीं है, ध्यान रखिए, ठीक है। तो ये सी एस एस यहाँ पे थोड़ा पीछे रह गया, ठीक है। बहुत से पॉइंट्स यहाँ पे एक दो तीन चार, चार जगह आपके पास पीछे रह रहा है, सिर्फ बोनस ही तो सेम है ना, बाकी सब मोबाइल अलाउंस, ऑनरेरियम, बिल ये सब ज़्यादा है। एक यहाँ पर ब्रीफकेस अलाउंस जो होता है ये आपको ASO को भी मिलता है हर तीन साल में। तो कहने का मतलब मेरे ये है कि अलाउंसेस के कंपैरिजन में अगर आप देखेंगे तो एस एस सी एस एस जो है आपके पास, ठीक है, ASO का सी एस एस जो है आपके पास कैटर, वो कंपेरेटिवली क्या थोड़ा पीछे रह रहा है यहाँ पर, अगर आप Election Commission of India के ASO से यहाँ पर कंपेरेटिवली एनालिसिस करेंगे, ठीक है। तो ये ध्यान देने वाली बात है। तो अलाउंसेस को बिल्कुल ध्यान से देखिए, कोई सी भी अलाउंसेस है किसी की भी है तो उसमें ध्यान देने वाली बात है। अब डिस्कस करते हैं यहाँ पे प्रमोशन एस्पेक्ट, ठीक है, आगे कैसे बढ़ेंगे, डिपार्टमेंटल एग्जाम है कि नहीं, उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कशन हम करते हैं। देखिए यहाँ पे सीनियरिटी किसके हिसाब से होगी, आपके पास सीजीएल मार्क्स के हिसाब से, ठीक है। हर सीजीएल पोस्ट का यही होता है और प्रमोशन वैकेंसी पे डिपेंड है। जब आगे की खाली होंगी पोस्ट तभी तो आप आगे बढ़ पाएंगे ना, क्यों ना किसी के ऊपर चढ़े, ऐसा तो नहीं होता ना, एक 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 पोस्ट पे आपका दो कैंडिडेट, ऐसा तो नहीं होता। जब आपके पास वैकेंसी होती तभी आगे बढ़ेंगे। और मेन बात जो है आपके पास वो ये है आपके पास डिपार्टमेंटल एग्जाम इसमें नहीं है, जो आपके पास सी एस एस में होता है आपके पास A S O C S S, या आप कह लीजिए रेलवेज कह लीजिए, या आप कह लीजिए एम ई ए कह लीजिए, आप इंटेलिजेंस ब्यूरो कह लीजिए, ठीक है। आपके पास नाइन कैटेगरीज थी ना, जिसमें आपके पास कौन सा एग्जाम होता था, एल डी सी ई। अगर आपने सी एस एस की वीडियो ध्यान से देखी तो उसमें L D C limited departmental competitive exam, इसमें जो आपके पास होता है नाइन कैटेगरीज है, उसमें से चार तो आपके पास फेमस हैं सीजीएल की पोस्ट, रेलवेज हो गई, सी एस एस हो गई, एम ई ए हो गई, इंटेलिजेंस ब्यूरो हो गई। तो उनको अगर ASO को सी एस एस बनना है, एस ओ बनना है, तो उसको आपके पास ये वाला एग्जाम देना पड़ता है, लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिशन एग्जाम, ठीक है।
यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। तो यहाँ पर कोई डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं है। एक बेनिफिट ये भी हो गया, बहुत बड़ा बेनिफिट है ये, ध्यान दीजिए। क्यों क्यों हो गया बेनिफिट मैं आपको बताऊंगा आगे। Promotion ladder is provided in the below table, ठीक है। ये देखिए आप प्रमोशन जो है आपके पास ऐसे आप बिल्कुल चढ़ के आएंगे इस आदमी की तरफ और आप बढ़ते आएंगे और बिल्कुल ऐसे ही चढ़ेंगे, ठीक है। बहुत फास्ट प्रमोशन होता है इसमें, ध्यान दीजिए, बिल्कुल अच्छे से बताऊंगा। देखिए आप जब ज्वाइन करेंगे ASO in C S S तो लेवल सेवन पे आप ज्वाइन करेंगे, ठीक है। डायरेक्ट आप ज्वाइन करेंगे यानी एग्जाम क्लियर करके आए सीजीएल का, तो आप यहाँ पर आएंगे, प्रमोशन से आएंगे या तो नीचे से आएंगे लेवल फाइव से सिक्स से सेवन से। तो इसके जो नीचे के जो कैडर होंगे वो आपके कौन कौन से होते हैं पॉसिबल कैडर पोस्ट जो हो सकती है वो L D C, U D C, senior secretary assistant, तो उससे आप प्रमोशन से आप यहाँ नीचे से आप आएंगे यहाँ पर, ठीक है। लेवल सेवन से लेवल एट पे पहुंचेंगे आप, कैसे वही प्रमोशन से पहुंचेंगे, बनेंगे क्या आप सेक्शन ऑफिसर, ठीक है। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर लेवल सेवन से जब आप लेवल एट जब आएंगे, ठीक है, यहाँ पर जब आप पहुंचेंगे तो आप सेक्शन ऑफिसर बनेंगे, बट यहाँ पर आपको क्या करना है, ASO in C S S को यहाँ पर आपको ये एग्जाम आपको देना पड़ेगा एल डी सी और ये एग्जाम जो एल डी सी ई वाला जो एग्जाम है ये कब हुआ है लास्ट, ठीक है, कब हुआ है लास्ट, ये हुआ है आपके पास सी एस एस की वीडियो ध्यान से देखिएगा तो ट्वेंटी फिफ्टीन में हुआ है लास्ट, ठीक है। अभी तक कोर्ट केस चल रहा है। तो कहने का मतलब मेरा ये है जो A S O C S S twenty मतलब टू थाउजेंड टेन बैच की जो सी एस एस है, A S O C S S cadre के, वो अभी तक लटके पड़े हैं, उनका ही एग्जाम हुआ है यहाँ पर, ठीक है। बाकी बात का किसी कैडर का नहीं हुआ है, इलेवन का नहीं हुआ, ट्वेल्व का नहीं हुआ, ठीक है। कहने का मतलब वो अभी इस स्टेज से इस स्टेज में नहीं पहुंचे हैं प्रॉपर तरीके से, ठीक है। जबकि वैकेंसीज हैं, यहाँ पर तो कोई डिपार्टमेंट एग्जाम है नहीं, यहाँ पर जैसे ही वैकेंसी आएगी आप आगे चले आएंगे, ठीक है। तो ये एक कंपेरेटिव एनालिसिस मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। यहाँ पर आप सेवन से एट पहुंचे, सेक्शन ऑफिसर में पहुंचे, उसके बाद एट से टेन में आपने लेवल नाइन तो बिल्कुल भी नहीं आया, ये ये सेम है आपके पास लेवल नाइन नहीं आया किसकी तरह, सी एस एस की तरह, उसमें भी आपके पास लेवल नाइन नहीं था और पोस्ट आपकी सेक्शन ऑफिसर ही रही, ठीक है। यहाँ पर जो ध्यान देने वाली बात यह है वो है आपके पास चार साल के बाद, ठीक है, आप चार साल के बाद यहाँ पर आप प्रमोट होकर आ रहे हैं एन एफ एस जी, ठीक है। एन एफ एस जी जो होता है वो होता है आपके पास नॉन फंक्शनल सिलेक्शन ग्रेड, ठीक है। ये जो आपके पास जो होता है नॉन फंक्शनल सिलेक्शन ग्रेड, इसका मतलब सिंपल सा होता है, देखिए ध्यान रखिए, इसमें जो भी as a N F S G promote होता है इसका मतलब काम उसका सेम ही रहेगा, बट उसकी रैंक और पे बढ़ जाती है यहाँ पर, ठीक है। कहने का मतलब ये आपके पास होता है ना कि जहाँ पे यहाँ पे आपके पास हायर पोस्ट जो होती है उनमें आपके पास सीट्स पोस्ट तो कम है, बट आपके पास जो कैंडिडेट्स या कहते हैं आपके पास कैडर की स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा है, तो वहाँ पर ये एन एफ एस जी आपका लागू होता है, ठीक है। हमेशा ध्यान रखिए किसी भी कोई भी पोस्ट है, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी क्या होती है, कैडर होता है, कैडर के करस्पॉन्डिंग आपका ग्रेड होता है, और ग्रेड के करस्पॉन्डिंग फंक्शन डिफाइंड होते हैं। तो जहाँ पर किसी ग्रेड के करस्पॉन्डिंग, किसी लेवल के करस्पॉन्डिंग कोई फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, उसको हम नॉन फंक्शनल सिलेक्शन ग्रेड में हम इंक्लूड करें। तो एज एन एफ एस जी आप यहाँ पर आते हैं, ठीक है। तो सेक्शन ऑफिसर रहेंगे, उसके बाद लेवल टेन से लेवल इलेवन में जाएंगे तो आप यूएस बनेंगे यानी अंडर सेक्रेटरी बनेंगे, उसके बाद आप सेक्रेटरी बनेंगे लेवल टेन में। ये सब आप प्रमोशन से ही जाएंगे, आपको कोई आप पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं है यहाँ पर। यूएस ऐसे ऐसे हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी, यहाँ पे सीनियर प्रिंसिपल सेक्रेटरी, लेवल थर्टीन तक आप पहुंच जाएंगे, ट्वेल्व थर्टीन एंड फोर्टीन ऐसे आप सिर्फ प्रमोशन से आप ऐसे ऊपर बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो ये तो आपके पास मोटा मोटा आइडिया है।
एक जो मैं आपके पास एक कंपैरेटिव एनालिसिस जो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा उसको ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अब होता क्या, देखिए आपने Election Commission of India है, ठीक है। अब देखिए आपने Election Commission of India में जब भी कोई ASO मान लीजिए उसने ज्वाइन करा कब, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को उसने ज्वाइन किया फिफ्टीन में, ठीक है। अगर थर्टी फर्स्ट दिसंबर फिफ्टीन को ज्वाइन करता है और उसका प्रमोशन, प्रमोशन कहाँ से, मतलब ASO से और सीएसएस में उसका प्रमोशन कब हो जाएगा, वो कब उसके लिए एलिजिबल हो जाएगा, नाइनटीन में, ठीक है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर ट्वेंटी नाइनटीन में वो एलिजिबल हो जाएगा। और अगर उसके बाद वैकेंसी होगी तो वो प्रमोट भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कोई डिपार्टमेंट एग्जाम नहीं है। वेयर एज अगर आप ध्यान देंगे सीएसएस हो जाए या कोई भी हो जाए, उनको एग्जाम देना पड़ेगा। कौन सा, एलडीसीई मैंने बताया था अभी आपको। तो एलडीसी का एग्जाम देंगे, फिर उसके बाद कुछ मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है। वो कुछ क्राइटेरिया होता है उसके अंदर, और भी कुछ रैंक वाइज कुछ होती है, हाफ हो जाती है ऐसा कुछ। तो सेवन से एट में जाकर वो तभी जाएंगे जब एग्जाम देंगे। एक बैरियर यहाँ लगा आपके पास, एग्जाम देना है आपको, और वो तभी एग्जाम देंगे या क्लियर कर पाएंगे, उसके बाद ही वो प्रमोट हो पाएंगे एसओ पे। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि आप यहाँ देखिए चार साल के अंदर ASO in E S E C I promote हो जाएगा अगर वैकेंसी है। वेयर एज अगर ASO सीएसएस है, अगर वैकेंसी हुई भी तब भी वो प्रमोट नहीं हो पाएगा, उसको पहले एग्जाम क्लियर करना पड़ेगा, क्वालिफाई करना पड़ेगा, मेरिट लिस्ट में आना पड़ेगा, ठीक है। और ये एग्जाम नहीं हो रहा कब से, ट्वेंटी फिफ्टीन को लास्ट एग्जाम होता, अभी इसमें कोर्ट केस चल रहा है, ठीक है, तब से लेकर अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है। तो कहने का मतलब मेरा ये है ASO सीएसएस में प्रमोशन में रुकावटें ही रुकावटें हैं as compare to Election Commission of India, ठीक है। और अगर वैकेंसी है भी तब भी आप नहीं कर सकते क्योंकि आप एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप एग्जाम भी नहीं देना चाहते फिर तो और लेट हो जाएगा, आपको आठ से ज़्यादा साल लग सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि आपके पास ईएसआई में अगर आप ASO पोस्ट तो आपके पास एज है एज अ प्रमोशन। आप इसी की तरह जैसे आया था ना अभी, सर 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 ऊपर की तरफ बढ़ा था, ऐसे ही आप बढ़ते चले जाएंगे अगर आपके पास वैकेंसी है, ठीक है। और आपके पास वैकेंसी नहीं है तो आप एज एन एफ एस जी भी आप जा सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब आप बिल्कुल आपके प्रमोशन जो है ना ECI में बहुत ही फास्ट होता है in comparison to ASO in C S S। तो ये ध्यान देने वाली ये मेन पॉइंट है जो आपको बताना बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्यों, डिपार्टमेंटल एग्जाम नहीं है ना यहाँ, मेन बात तो यहाँ पर यही है, आपके कोई रुकावट ही नहीं है आपके पास, ठीक है। तो ये ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आगे देखेंगे यहाँ पर क्या क्वार्टर्स के बारे में थोड़ा डिस्कशन करते हैं, आप रहेंगे भी, ठीक है। क्वार्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और टाइप थ्री के लिए फोर्टी सिक्स हंड्रेड ग्रेड पे के सभी जो होते हैं आपके पास टाइप थ्री के लिए एलिजिबल होते हैं। छः से आठ साल की सर्विस के बाद आपको क्वार्टर मिल सकता है, मतलब संभावना है मिलने की। कंडीशन जो है क्वार्टर की वो बहुत एवरेज टू गुड है, ठीक है। ये नहीं कह सकते आप बेस्ट है या आप ऐसे कह सकते हैं, ठीक ठाक मतलब रहने लायक है, ठीक। लोकेलिटी भी बहुत अच्छी है। Distance of quarter from office depends on both location of quarter and office, ठीक है। डिस्टेंस क्या होगा वो तो आपके क्वार्टर और ऑफिस पे ही डिपेंड करेगा, ठीक है। ऐसे तो नहीं हम रैंडमली बोल सकते हैं कि इतनी दूर पे है क्वार्टर, ऐसा नहीं है।
जो जनरल डिस्टेंस होता है वो टेन किलोमीटर होता है, और दिल्ली में टेन किलोमीटर कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। पर्सनल एक्सपीरियंस, ये मेन हम पॉइंट जो है आपको बिल्कुल ध्यान से रखना है। अभी भी अगर आपने ईयरफोन हेडफोन नहीं लगाए तो लगा लीजिए प्लीज़, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है पर्सनल एक्सपीरियंस। CGL 2016 के सिलेक्टेड कैंडिडेट का हम यहाँ पर आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है। पर्सनल एक्सपीरियंस क्या है उसका, देखिए सब क्वेरीज हमने पूछा, नेम हमने पूछना चाहा, उन्होंने बताया नहीं, हालांकि ये मेरा फ्रेंड है, मैं जानता हूँ इसको, बट नाम नहीं बताने के लिए बोला तो नहीं बताएंगे हम इसका नाम, ठीक है। तो ड्यूरेशन ऑफ जॉब जो है अगर आप देखेंगे यहाँ पे इनके टू ईयर फाइव मंथ्स, क्योंकि ट्वेंटी एटीन से आप लगा लीजिए कितना हो गया होगा यहाँ पर, ठीक है। ट्वेंटी सिक्सटीन सेलेक्टेड कैंडिडेट्स की ज्वाइनिंग आई थी ट्वेंटी एटीन में ना, तो तब से लेकर अब तक टू ईयर फाइव मंथ्स इनको हो गए, ठीक है। तो ड्यूरेशन ऑफ जॉब भी अच्छा खासा है, और ट्रस्ट मी ये ऐसा कुछ नहीं करे, नाम मेंशन नहीं करे, ये मेरा फ्रेंड ही है, तो इस हिसाब से आप बिल्कुल रिलाई कर सकते हैं इस इन्फॉर्मेशन के ऊपर, ठीक है। Is there a gap between your imagination of this job while preparing for SSC and after getting a job? ठीक है, पहला क्वेश्चन जो हमने इनको दागा या पूछा हमने आपकी तरफ से, वो ये नंबर कि हमने पूछा कोई गैप था जैसे आप आपकी इमेजिनेशन पहले क्या सोचते थे, आपको जॉब मिली उसके बाद कुछ ऐसा गैप आपके पास रहा कुछ आपने सोच आपकी इमेजिनेशन में, तो उसने बोला नहीं ऐसे कोई नहीं, मुझे पहले से पता था डेस्क जॉब है, ठीक है। गवर्नमेंट क्वार्टर्स और रेंटेड अपार्टमेंट्स, अगर हम देखेंगे हमने पूछा आप क्या प्रीफर करें, तो उन्होंने बोला हम गवर्नमेंट क्वार्टर, क्योंकि एवरेज टू गुड है ना, तो उसी को प्रीफर करेंगे। रेंट तो वैसे भी दिल्ली में बहुत ज़्यादा है। According to you what are the top five CGL post, हमने पूछा कि आपके हिसाब से टॉप फाइव CGL पोस्ट कौन सी हैं, M E A, E C I, E D, C S S और डी ए। तो ये इन्होंने हमारे को टॉप फाइव पोस्ट इन्होंने बताई, ठीक है। आगे चलते हैं, सब क्वेरी हमने पूछी जॉब सेटिस्फेक्शन, आप संतुष्ट हैं अपनी जॉब से या उसके कारण क्या है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल सेटिस्फाइड, और ये तो हंड्रेड परसेंट ही सेटिस्फाइड है, ठीक है। रीजंस इन्होंने दिए getting acquainted with the election process in India, ठीक है। इनको बहुत ही जिज्ञासा थी कि इलेक्शन प्रोसेस, इलेक्शन कैसे कंडक्ट होता है, उससे इनको जानने को, रूबरू होने का मौका मिला। तो इनके रीजन से पहला reason, there are many section in the ECI, so n number of things. तो कहने का मतलब है आपके पास वैरायटी आपके पास बहुत ज़्यादा है आपके पास, ठीक है। सीखने के लिए सेक्शन बहुत डिफरेंट डिफरेंट काइंड के तो सीखने को मिल सकते हैं आपको। लाइब्रेरी फैसिलिटी है, जिम है, रिक्रिएशनल रूम है आपके पास, ठीक है, ये सब फैसिलिटीज़ हैं आपके पास और ऑल्सो there, ठीक है। ध्यान दीजिए ये लाइब्रेरी फैसिलिटी, जिम, ये मोस्टली जो आपके पास ASO या आपके पास असिस्टेंट ASO की पोस्ट में नहीं होती हैं, तो ये अच्छी बात है। तो ये रीज़न भी अच्छा दिया इन्होंने, ठीक है। ये इनका क्या हो गया हमारे पास तीसरा रीज़न हो गया, ठीक है। Further we are also sent to different state, ठीक है, at the time of election for auditing, ठीक है, दूसरे राज्यों में जाने का भी मौका मिलता है, तो ये उनका ट्रैवल भी अच्छा पसंद करते हैं to observe election process and counting, ठीक है। तो ट्रैवल की वजह से आप कह सकते हैं ये रीज़न हो गया, और रूबरू होना इलेक्शन प्रोसेस कैसे कंडक्ट करते हैं, तो अपनी अपनी रुचि होती है, तो उन्होंने बोला सेटिस्फेक्शन के इनके ये रीजंस हो गए, ठीक है। Can we get time for UPSC, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आगे बढ़ना चाहते हैं, यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, ग्रुप ए पोस्ट तक जाना चाहता है, ठीक है, while working in this job, ठीक है। ये कहते हैं डिपेंड ऑन your section, ठीक है, आपके पास सेक्शन में डिपेंड करेगा। मैनी सेक्शन है मिनिमम, जहाँ कम काम है, वर्क प्रेशर कम है, तो वहाँ प्रिपेयर कर सकते हैं। कुछ सेक्शन ऐसा है जहाँ पे वर्क प्रेशर ज़्यादा है तो टाइम नहीं मिलेगा ना, सही बात है, ओवर टाइम करना पड़ेगा, you are not determined in, ठीक है। It is difficult to prepare there if you are not determined enough. कहने का आपके आपके पास इच्छा शक्ति नहीं है, आप बिल्कुल दृढ़ नहीं है कि मुझे करना ही है प्रिपेयर, तो हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये आपके एक्सटर्नल फैक्टर इंक्लूड हो गया ना, आपके पास प्रेशर ज़्यादा हो गया, क्योंकि जो उसको करना होता है, जो डिटरमाइंड होता है वो तब भी कर लेगा, हाई वर्क प्रेशर होगा या ना हो, ठीक है, वर्क प्रेशर से तो वो इंडिपेंडेंट रहेगी ना इसकी तैयारी। कहने का मतलब इतना ही है। देखते हैं प्रोज और कॉन्स जो इन्होंने बताए, ठीक है। अब प्रोज जो इन्होंने बताए, प्रोज मतलब यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट जो इन्होंने बताया हमको, वो यहाँ पे ECI के जो हेडक्वार्टर है यहाँ पे दिल्ली में, ठीक है, ये इनके हिसाब से प्रोज है, प्रोज प्रोज है हमारे पास दिल्ली में ही रहेंगे, लाइफ टाइम पोस्टिंग दिल्ली में ही रहेंगे, राजधानी में ही रहेगी। डेस्क जॉब है मोस्टली फाइल रिलेटेड वर्क है, ठीक है, डेस्क जॉब इनको पसंद थी तो इनको वही मिली, फाइल रिलेटेड नोटिंग, ड्राफ्टिंग, ये सब चीज़। Few benefits of constitutional body, यही एक पॉइंट है जो बहुत बड़ा प्रो है यहाँ पर इसका, ठीक है, प्रोज में आता है। कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है आपके पास, ठीक है, जैसे यूपीएससी हो गई, इलेक्शन कमीशन भी कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है। इनके अलाउंसेस में आपको बताया था ना आपके पास क्या क्या बेनिफिट्स हैं आपके पास, अलाउंसेस तो आपने देख ही लिए होंगे। ऑनरेरियम पंद्रह से बीस हज़ार, लोकसभा इलेक्शन में आपके पास एक महीने की सैलरी एक्स्ट्रा आपको मिलती है, ठीक है। और मोबाइल के अलाउंसेस देख लीजिए, एवरी थ्री इयर्स आपके पास टेन थाउजेंड तक का आप मोबाइल का बिल वो क्लेम कर सकते हैं, रिचार्ज तो क्लेम कर ही सकते हैं, ASO के बराबर न्यूज़पेपर मिल रहा है आपको। तो ये सब चीज़ें अगर आप देखेंगे ना तो आपको लगेगा भैया सैलरी से हटके भी कुछ मिल रहा है, तो कुछ अलग सी बात तो है इसमें। आप बिल्कुल इस जॉब के बिल्कुल दौड़ेंगे इस जॉब को लेने के लिए, ठीक है, दिन रात मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए अभी से, अलाउंसेस बहुत अच्छे हैं, तो ये बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स हैं आपके पास, ठीक है। Apart from C G H S facilities, M O U with some hospitals is there, ठीक है। सी जी एच एस क्या होता है आपके पास, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम होती है, ठीक है। तो आपके पास कोई भी सी जी एच एस कार्ड मिलेगा, आप बेनिफिशियरी बनेंगे, आप दिखा सकते हैं, कार्ड बनता है आपके पास, कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट में आप होते हैं आपके पास। तो कुछ हॉस्पिटल्स के साथ इनका एम ओ यू भी होता है, ताकि आपको बिल्कुल किसी देरी या हैसल फ्री या कोई रुकावट ना है ट्रीटमेंट में, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। ये एम ओ यू जनरली जो आपके सी एस एस हैं, रेलवेज हैं, इनका कम ही होता है एम ओ यू किसी हॉस्पिटल के साथ, ठीक है। C G H S approved panels या हॉस्पिटल्स में आपका इलाज करवा सकते हैं, बट ये उनके अलावा भी जिनके साथ एम ओ यू है उनके साथ उनमें भी अपना इलाज करवा सकते हैं हॉस्पिटल, तो ये अच्छी बात है, ठीक है। बहुत अच्छी खूबियाँ हैं इस जॉब की। तो कोई पब्लिक डीलिंग नहीं है, तो ऐसा कोई लफड़ा नहीं है कि आप करप्शन या कोई ऐसा कोई वाली यू टी एम जो आपको मैंने बताया था ना वाली चीज़, तो वो वो वाले इसमें कोई ऐसा चांस ही नहीं है, ठीक है। पब्लिक डीलिंग नहीं है तो स्ट्रेस फ्री है आप, ठीक। अब डिस्कस करते हैं कॉन्स, ठीक है। देखिए कॉन्स, इन्होंने कहा कि मेरे लिए तो ये प्रोज हैं, बट कुछ के लिए कॉन्स होते हैं, तो इसलिए मैं बता दे रहा हूँ, तो वो वाले वाली चीज़। तो कॉन्स अगर हम डिस्कस करेंगे, कुछ जो होते हैं उनको क्या चाहिए होता है, ऑल इंडिया पोस्टिंग चाहिए होती है, क्योंकि उनको क्या पसंद होता है, ट्रैवल करना पसंद है। तो बिल्कुल भी ट्रैवल है आपके पास, ट्रैवल एंथुसियास्टिक हैं वो के लिए, उन लोगों के लिए, क्योंकि आप दिल्ली में रहने, ट्रैवल को इतना मिलेगा नहीं आपको बाहर ऑल इंडिया जाने के लिए, तो उनके लिए जॉब थोड़ी कॉन्स की तरफ टिल्ट कर सकती है। डेस्क जॉब है तो मोनोटोनस भी हो सकती है कईयों के लिए, ठीक है, कुछ लोगों के लिए जिनको फील्ड जॉब करनी है, जैसे इनको income tax inspector, inspector post लेनी है, उनको फील्ड जॉब करने में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, तो उनके लिए मोनोटोनस हो जाएगी ना, तो उनके लिए कौन सा ये चीज़।
You may get public recognition for public dealing, ठीक है, आपको मिल सकता है, ठीक है, यू मे गेट, ठीक है, पब्लिक रिकॉग्निशन, पर ऐसा कोई फिक्स नहीं है आपके पास कि आपको पब्लिक रिकॉग्निशन मिलेगा ही, ठीक है, क्योंकि पब्लिक डीलिंग चांसेस बहुत ही कम रहते हैं, फिर भी कुछ ना कुछ ना तो यू मे गेट रिकॉग्निशन। तो कॉन्स अगर आप देखेंगे तो रिलेटिवली कम ही है आपके पास, ठीक है, आपने ऑब्जर्व भी किया होगा प्रोज के मुकाबले, ठीक। यहाँ पे डिस्कस करते हैं प्रोफाइल की रेटिंग, ठीक है, देखा होगा आपने, बहुत ही खुश हैं, अपनी जॉब से बिल्कुल सेटिस्फाइड हैं, ठीक है, तो आगे भी बढ़ने वाले हैं। खैर जॉब प्रोफाइल एंड रेटिंग है एट आउट ऑफ टेन उन्होंने दी है, ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त रेटिंग है एट आउट ऑफ टेन, इतना कोई सेटिस्फाई नहीं होता है अपनी जॉब से। This is a personal view of the selected person, मैं आपको बिल्कुल बता रहा हूँ कि उनका अपना व्यू है, ठीक है, बट आप ये कुछ तो इससे टेक नोट ले सकते हैं, आप नोट तो ले ही सकते हैं कि इस जॉब कैसी है, ठीक है, जो टेक्निकल डिटेल्स हैं वो तो आप देख ही सकते हैं। पोस्ट बुक्स टेस्ट सीरीज इन्होंने फॉलो की उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। एडवांस मैथ के लिए Rakesh यादव सर, जो आपने विजर्ड के नाम से जानते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इन्होंने बिल्कुल अटेम्प्ट करे। यहाँ पर इंग्लिश बुक जो है नीतू सिंह, ठीक है, ये इन्होंने यहाँ पर लगाई थी और एडवांस मैथ इन्होंने लगाई, तो ये तो दोनों मेन ही है आपके पास, ठीक है, तो हर एस्पिरेंट को करनी ही चाहिए। क्वांटिटी एप्टीट्यूड बाय अरुण शर्मा, थोड़ा एज लेने के लिए इन्होंने क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो कैट की जो बुक आती है अरुण शर्मा वो भी लगाई थी। वोकैब फ्रॉम वोकैबुलरी डॉट कॉम इन्होंने पढ़ी थी। इंग्लिश बहुत ही शार्प है। तो एनी गुड टेस्ट सीरीज यहाँ पर कोई सी भी टेस्ट सीरीज इन्होंने ऐसा मेंशन नहीं किया, कोई सी भी टेस्ट सीरीज है बस उसको बिल्कुल मेहनत से परस्यू कीजिए, कोई सी भी टेस्ट सीरीज यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। Study process varies from person to person, कहने का मतलब मेरा यह है कि जो इन्होंने बुक या टेस्ट सीरीज बताई है जरूरी नहीं कि आप भी करें, ठीक है, ये वेरी करता है पर्सन, तो प्रिपरेशन की उन्होंने कैसे प्रिपरेशन की उससे वेरी करता है, ठीक है, तो पर्सन टू पर्सन आपका ये वेरी कर सकते हैं, ठीक है। दिल पे नहीं ले लेना कि भैया मुझे तो ये अरुण शर्मा ही लगानी है, ऐसा करना है, जितनी तुसी ले, ऐसा कुछ नहीं, जो आपको अपनी तैयारी है उसके हिसाब से कीजिए, ठीक है, ये नहीं कि वोकेबलरी मुझे यहीं से पढ़नी, तो पर्सन टू पर्सन ये वेरी करता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए still left with some queries, ठीक है, आपके पास फिर भी कुछ क्वेरीज आपके पास रह गई हैं, जरूर हमारे पास कमेंट सेक्शन में यूट्यूब पे जरूर बताइए, हमारे पास कोई भी क्वेरीज है हम बिल्कुल रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे e Mentors की टीम की तरफ से। और इस वीडियो को ना रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिए। देखिए क्या होता क्या है ना, आप हम यहाँ पे कुछ कैंडिडेट्स होते हैं जिनसे हमें इनपुट लेने किसी पोस्ट के बारे में, तो हम उनको मैसेजेस होते हैं सेंड करते हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा एफर्ट जाता है हमारे जो बैक एंड की टीम में, तो सिर्फ एक प्रेजेंटर, तो बैक एंड की टीम में बहुत ज़्यादा एफर्ट जाता है, तो हमको मैसेज सेंड करते हैं, जो मैसेज सेंड करने के बाद फिर उनसे कुछ इनपुट आता है तो उस इनपुट को कलेक्ट करते हैं, नहीं आता तो फिर दोबारा कॉन्टैक्ट करते हैं, इनपुट आने के बाद कंपाइल करते हैं, फिर उनको प्रेजेंटेबल बनाते हैं ताकि आपके सामने वीडियो हम प्रस्तुत कर सकें। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ना, इसमें बहुत टाइम लग जाता है, आप मैं बता भी नहीं सकता आपको कितने आवर्स और कितने डेज लग जाते हैं इसको। तो एक एक वीडियो जो आपके सामने आ रही है इसको एटलीस्ट ज़रा अपना रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिए और वीडियोस को ध्यान से देखिए, कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए ना, हम बताएंगे आपको बिल्कुल, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम कमेंट सेक्शन में रिप्लाई नहीं करते, हम रिप्लाई ज़रूर करेंगे। आप हमें पूछिए अपनी क्वेरी जो भी बची हुई है हमारे Telegram ग्रुप में पूछिए, कहीं भी पूछिए, हम रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही। आगे की वीडियोस के पोस्ट इन डिटेल्स की वीडियोस के बारे में जानने के लिए और पोस्ट के बारे में हमारे e Mentors चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।